प्यारे बच्चों, पिछली कक्षा में हमने बिना मात्रा वाले दो, तीन और चार अक्षरों वाले शब्द पढ़ना, लिखना और बनाना सीख चुके हैं। आज हम आ की मात्रा के बारे में जानेंगे और सीखेंगे। आ की मात्रा के लिए सिर्फ आ की खड़ी लकीर का उपयोग होता है। यह मात्रा जिस किसी वर्ण या अक्षर में लगाया जाता है, उसके उच्चारण में दोगुना समय लगता है और आकार की आवाज़ लंबी होती है। जैसे क में आकार का, र में आकार त रात, न में आकार क नाक, ग में आकार ल गाल, त में आकार र में आकार तारा, म में आकार ल में आकार माला, म में आकार त में आकार माता, त में आकार ल में आकार ताला, क में आकार ल में आकार काला। बच्चों, आइए अब आ की मात्रा लगे कुछ वाक्यों को पढ़ते हैं। राम अब जाग जा, नल पर जाकर नहा, पाठशाला का पाठ याद कर, बाजार जाकर आठ आम ला, अब आराम कर। बच्चों, अब होमवर्क के रूप में आ की मात्रा लगे दस शब्द बनाओ।